नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप Apne Mobile Ki Screen को अपने एंड्रॉयड टीवी या स्मार्ट टीवी पर कैसे देख सकते हो। एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे हम अपने ये वाले फ़ोन, कोई सा भी फ़ोन हो फ़र्क नहीं पड़ता है, इस वाले फ़ोन की स्क्रीन को अपने टीवी पर लेके आने वाले हैं और यहाँ पे हम आपको व्हाट्सएप चला के दिखाने वाले हैं अपने टीवी पर। तो कैसे करना है मैं बताता हूँ। इसके लिए सबसे पहले अपना टीवी लीजिए, यानी टीवी में ध्यान दीजिए। आपको आपके टीवी के अंदर जो मेन सेटिंग है, जहाँ पे सारे एप्लीकेशन या यूट्यूब वगैरह आता है, उसके अंदर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा कास्ट, सी ए एस टी, कुछ ऐसा आइकन होगा, या आपको मिलेगा काइंड लिंक, या आपको कुछ लिंक वगैरह मिल जाएगा। आइकन को आप ध्यान से देख लीजिए, कुछ ऐसा लगभग आइकन ऐसा बना होगा, थोड़ा बहुत आपको चेंज मिलेगा। तो यहाँ पे हम इसे ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद यहाँ पे कह रहा है waiting for kind link network, आपका शायद नेटवर्क होगा, और हमारे टीवी का नाम दिखा रहा है, आपके टीवी का नाम भी दिखाएगा। यहाँ पे स्क्रीन पर लाइनिंग आ रही है तो थोड़ा इग्नोर करिएगा, ऐसा होता है कैमरे के सामने। अब आपको अपना फ़ोन लेना है। फ़ोन लेने के बाद आपको अपने फ़ोन में ओपन करना है कास्ट। तो सेटिंग में जाइए, यहाँ पे आप सर्च करें कास्ट, सी ए एस टी। तो यहाँ पे हम सर्च करते हैं, आ चुका है। यहाँ से आप इसे यूज़ कर सकते हैं। ये ओपन हो चुका है। ओपन करेंगे तो ये ऑप्शन आपके पास आएगा, यहाँ पे कास्ट ऑप्शन, तो देख लीजिए इसको। तो यहाँ पे ये ऑप्शन आ चुका है, आप देख सकते हैं। तो ये दिखा रहा है। अगर ऐसा नहीं आता है आपके पास तो स्क्रीन मिररिंग सर्च करें या ऊपर की तरफ आइए, यहाँ पे आपको मिलेगा कास्ट, यहाँ से भी आप कर सकते हैं। तो मैं इसे ओपन करता हूँ, ये आ चुका है। आपके में हल्का फुल्का अलग आपको लग सकता है। कास्ट वाले ऑप्शन पे जाइए, सर्च करेगा, यहाँ पे हमारा टीवी स्मार्ट टीवी है, ऊपर नाम दिखा रहा है जैसे कि कहा था मैंने। स्मार्ट टीवी पे टच करते हैं, थोड़ा सा वेट करते हैं। यहाँ पे हो सकता है आपके टीवी पे एक कोड आएगा, वो कोड आपको आपके फ़ोन में डालना पड़ेगा और हमारा यहाँ पे स्क्रीन कंप्यूटर पे दिखाई दे गई है। तो यहाँ पे हम हॉटस्पॉट, तो यहाँ पे हम व्हाट्सएप चालू करते हैं, तो आप देख सकते हैं व्हाट्सएप आ चुका है। तो ऐसे आप इसको इस्तेमाल करें और अपने टीवी में अपने मोबाइल की स्क्रीन को देखिए। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। अगर आपका कोई सवाल है तो कमेंट करिए।